क्वेश्चन नंबर एक, निम्नांकित प्रतिरूप को देखकर अगली तीन संख्याओं को ज्ञात करें। क्वेश्चन नंबर पहला का ए है, देखिए एक में कितना जोड़ेंगे तो चार आएगा, तो एक में तीन जोड़ेंगे तो चार आएगा, चार के बाद नौ है यानी पाँच जुटेगा तो नौ आएगा, उसके बाद नौ सात सोलह, सोलह नौ पच्चीस, यानी दो दो बढ़ रहा है और जुट भी रहा है। देखिए एक में एक के बाद चार है यानी एक में तीन जोड़ेंगे तो चार आएगा, उसके बाद चार में पाँच जोड़ेंगे तो नौ, तो देखिए तीन के बाद पाँच बढ़ा संख्या, उसके बाद सात, नौ में सात सोलह, सोलह नौ पच्चीस, यानी तीन पाँच सात नौ, इस तरह से बढ़ते जा रहा है। तो अब ग्यारह जोड़ेंगे, देखिए नौ के बाद ग्यारह होगा तो पच्चीस में से ग्यारह जोड़ेंगे तो कितना होगा, पच्चीस दस पैंतीस, एक छत्तीस, यहाँ पे छत्तीस भर आएगा। उसके बाद देखिए ग्यारह बढ़ा, अब तेरह बढ़ना चाहिए, तो छत्तीस और तेरह कितना होगा, छत्तीस दस छियालीस तीन उनचास। उसके बाद देखिए यहाँ तीन पाँच सात नौ ग्यारह तेरह, अब पंद्रह बढ़ेंगे तो उनचास दस उनसठ पाँच चौंसठ हो जाएगा, तो हम यहाँ पे चौंसठ भरेंगे। यानी बस इसको देख करके आगे वाला संख्या जो होगा उसको भर देना है, क्योंकि एक पैटर्न के रूप में है ये, उसी के अनुसार हम हमें पता कर लेना है किस तरह से ये संख्या बढ़ रहा है आगे, उसी तरह से आगे तीन संख्याओं को ज्ञात कर देना है। अब देखिए यहाँ पे शून्य के बाद तीन हुआ, तीन के बाद आठ, तो देखिए शून्य में तीन जोड़ेंगे तो तीन आया, तीन में पाँच जोड़ें, आठ में सात, पंद्रह में नौ, तो यहाँ पे देखिए तीन पाँच सात नौ, तीन जुटा पहले, फिर पाँच जुट रहा है, पाँच तीन आठ, फिर आठ सात पंद्रह, पंद्रह नौ चौबीस, तो अब ग्यारह जोड़ेंगे तो हो जाएगा चौबीस दस चौंतीस एक पैंतीस। अब देखिए ग्यारह जोड़ के इधर आए, अब तेरह जोड़ेंगे यानी दो और बढ़ जाएगा, तो पैंतीस में तेरह जोड़ेंगे तो पैंतीस दस पैंतालीस तीन अड़तालीस, यहाँ पर अड़तालीस भरेंगे। अब तेरह बढ़ गया, अब पंद्रह बढ़ेगा, दो दो बढ़ रहा है, तो अड़तालीस में पंद्रह, तो अड़तालीस दस अंठावन पाँच तिरसठ, तो यहाँ पे हम तिरसठ भर देंगे। अब देखिए यहाँ पे एक एक, दो बार एक एक दे दिया है, दो तीन पाँच आठ, तो देखिए एक से दो बढ़ा, एक बढ़ा, फिर दो से तीन, तो एक से दो, दो से तीन, तो यहाँ पे एक बढ़ रहा है, यहाँ पे देखिए एक बढ़ रहा है, दो से तीन, तीन से पाँच, दो बढ़ा, फिर पाँच तीन आठ, तो देखिए एक से एक, यहाँ पे तो कुछ नहीं बढ़ रहा है, एक से दो एक बढ़ा, फिर दो से तीन भी एक ही बढ़ रहा है, फिर दो बढ़ रहा है, तीन से पाँच, तीन दो पाँच होता है, पाँच तीन आठ, तो यहाँ से तो ठीक लग रहा है, देखिए दो से तो ठीक बढ़ रहा है, दो से तीन एक बार, फिर तीन दो पाँच, पाँच तीन आठ, ये दोनों जो दिया है वो हमें लगता है गलती से दे दिया है, ठीक है, तो ये दोनों को हम हटा देते हैं। उसके बाद देखिए ठीक है, दो से तीन एक बढ़ रहा है, तीन से पाँच दो बढ़ रहा है, देखिए दो में एक जोड़े तो तीन, तीन में दो जोड़ेंगे तो पाँच, पाँच में तीन जोड़ेंगे तो आठ, उसी तरह अब आठ में चार जोड़ेंगे तो बारह, बारह में देखिए एक यहाँ पे जुट रहा है दो के साथ, तीन के साथ दो, पाँच के साथ तीन, आठ के साथ हम चार जोड़ें, एक एक बढ़ रहा है यहाँ पे और जुट भी रहा है। तो आठ के साथ चार जोड़ें तो बारह, बारह के साथ कितना जोड़ना पड़ेगा पाँच, तो बारह पाँच सत्रह, बारह पाँच सत्रह, चार जोड़ें आठ में तो बारह आया, फिर बारह में पाँच जोड़ेंगे तो सत्रह, सत्रह में छः जोड़ेंगे, अब एक एक बढ़ा के जोड़ना है तो सत्रह छः कितना हो जाएगा तेईस। तो इस तरह से देखिए तीनों को भर लेना है। बस ये दोनों को देखिए काट देना है यहाँ पे, क्योंकि ये दोनों से अलग अलग हो जा रहा है, यहाँ पे कुछ बढ़ रहा है आगे कुछ बढ़ रहा है, इसीलिए इसको हटा देना है। अब देखिए सब ठीक बढ़ रहा है यहाँ पे, तो उसके बाद इसको हल कर देना है। क्वेश्चन नंबर दूसरा, रिक्त बक्से को अगले चित्र से भरें। तो देखिए पहले एक है, फिर देखिए दो बिंदु आया, उसके बाद तीन, उसके बाद देखिए चार, उसके बाद पाँच, ठीक है। तो बिंदु देखिए बढ़ते जा रहे हैं, एक बिंदु दो, यहाँ पे तीन, तो तीन भुजा हो गया, पहले एक भुजा था, उसके बाद तीन, दो भुज, दो बिंदु से एक, एक रेखा यहाँ पे बना, उसके बाद देखिए तीन रे, तीन बिंदु से तीन रेखा बना, उसके बाद चार बिंदु से चार रेखा, पांच बिंदु से पांच रेखा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पाँच के बाद छः रेखा वाला, यानी छः बिंदु बना देंगे, छः भुजा वाला यहाँ पे चित्र बना देंगे हम, क्योंकि देखिए एक दो तीन चार पाँच छः होना चाहिए, यानी छः भुजा यहाँ पे बनाना होगा। तो वही कह रहा है कि रिक्त बस बक्से को अगले चित्र से भरें। तो देखिए वहाँ पे हम क्या भरेंगे, छः भुजा का बना लेंगे हम। देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से हम वहाँ पे बक्से में कह रहा है कि रिक्त बक्से को अगले चित्र से भरें, तो बक्सा में हम इस तरह बना देंगे क्वेश्चन नंबर दो में। क्वेश्चन नंबर तीन, निम्नांकित प्रतिरूप का अध्ययन कीजिए। तो क्वेश्चन नंबर तीसरा में देखिए यहाँ पे प्रतिरूप दिया हुआ है, इसका अध्ययन करने के लिए कह रहा है हमें, कह रहा है अगले दो चरण को लिखें। तो देखिए एक गुने आठ प्लस एक, तो आठ गुने एक, आठ एक नौ हुआ। देखिए पहले गुना होता है उसके बाद जोड़, तो आठ गुने एक आठ हुआ, आठ प्लस एक नौ। अब देखिए यहाँ पे एक था जिसको एक दो में लिख दिया, यानी एक के बाद दो होता है, तो इसके लिए यहाँ पे एक के बाद दो लिख दिया, यहाँ पे बारह हो गया देखिए। और ये सब बारह गुने आठ है, देखिए सब में आठ है, बस यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच ऐसे बढ़ाते जा रहा है। तो बारह गुने आठ प्लस दो कितना हो गया, बारह आठ कितना होता है छियानवे, छियानवे दो अंठानवे। अब देखिए यहाँ पे प्रतिरूप बनते जा रहा है, नौ था, उसके बाद नौ के बाद आठ आया, ठीक है, अब देखिए यहाँ पे एक दो था, अब एक दो तीन लिख दिया, यानी लिख दिया है। ठीक है, एक के बाद दो होता है, उसके बाद तीन, यानी एक सौ तेईस हो गया गुना आठ प्लस तीन, तो देखिए कितना आया नौ आठ सात, यानी नौ सौ सतासी। तो नौ यहाँ पे अंठानवे था, फिर आ गया नौ सौ सतासी, सात आ गया। देखिए नौ के बाद नौ के पहले आठ होता है, उसके पहले सात होता है, तो इस तरह से प्रतिरूप बनते जा रहा है। अब देखिए यहाँ पे लिख दिया है एक दो तीन चार, यानी एक हज़ार दो सौ चौंतीस गुना आठ। अब तीन था यहाँ पे चार, यहाँ पे देखिए दो था तो तीन, तीन के बाद चार, तो नौ हज़ार आठ सौ छिहत्तर आ गया। अब देखिए सात के पहले छः आता है तो छः भी आ गया यहाँ पे, इसको हल करने पे ये दोनों गुना फिर जोड़ने पे। अब देखिए यहाँ पे पाँच कर दिया, एक दो तीन चार पाँच गुना आठ प्लस पाँच, एक दो तीन चार पाँच। ठीक है, तो यहाँ भी देखिए नौ आठ सात छः पाँच, पाँच अंक हो गया घटते क्रम में, नौ आठ सात छः पाँच, यहाँ पे चार था तो चार अंक था, तीन था तो तीन अंक, जितना जोड़ रहा है उतना अंक होते जा रहा है, एक जोड़ा था तो एक अंक। ठीक है, अब कह रहा है कि अगले दो चरणों को लिखें, तो देखिए हम लिख देंगे यहाँ पे अपने मन से भी, एक दो तीन चार पाँच छः, इसको एक अंक बढ़ाएंगे, गुना आठ करेंगे। ठीक है, और यहाँ पाँच है तो यहाँ छः करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा नौ आठ सात छः पाँच चार, एक अंक बढ़ जाएगा। देखिए ये प्रतिरूप यानी पैटर्न को देखकर बस हम लिख सकते हैं, यानी इसका पैटर्न जो है इसी अनुसार बढ़ रहा है। अब देखिए एक, एक अंक और बढ़ा देते हैं हम, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात गुना आठ प्लस सात। अब एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, यहाँ पे एक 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 बढ़ाते जाना है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा नौ आठ सात छः पाँच चार तीन। देखिए दो ही चरणों को लिखने के लिए कह रहा था, तो हम एक चरण और लिख देते हैं। देखिए जगह है ही, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है, देखिए सात तक था, आठ तक आ गया है, गुना आठ प्लस यहाँ पे आठ लिखेंगे। देखिए यहाँ जो आठ है, जैसे यहाँ पे एक था तो एक से जोड़ा, यहाँ पे दो आया तो दो से तीन है, एक दो तीन, तो तीन से चार देखिए आया बढ़ा तो चार से, इसी तरह बढ़ते जा रहा है ये, तो बराबर क्या हो जाएगा नौ आठ सात छः पाँच चार तीन दो। तो देखिए इसका आंसर बस यही दोनों हो जाएगा, क्योंकि दो ही कह रहे हैं दो चरणों को लिखें, तो बस ये दोनों चरण हम इसका आंसर में लिख देंगे। ये तो बस हम समझाने के लिए कि इस तरह बढ़ते जा रहा है अपने मन से भी। अब देखिए एक अंक और बढ़ाएंगे तो एक तक चला जाएगा, ठीक है, नौ तक कर देंगे तो यहाँ पे एक आ जाएगा अगला चरण में। तो बस दो चरण हमें बढ़ाना था, तो इस तरह इसका आंसर हो जाएगा। देखिए तो कह रहा है क्या आप कह सकते हैं कि प्रतिरूप किस तरह का कार्य करता है, तो देखिए यह प्रतिरूप किस तरह का कार्य कर रहा है उसको हमें बताना है।
तो हम लिखेंगे प्रतिरूप का प्रकार है। हमसे पूछ रहा है कि क्या आप कह सकते हैं कि प्रतिरूप किस तरह का कार्य करता है, तो हम लिखेंगे प्रतिरूप का प्रकार किस तरह का है। देखिए एक और प्रतिरूप हम इसके सामने लिखेंगे तो पता चल जाएगा किस तरह का ये प्रतिरूप कार्य कर रहा है। तो देखिए हम यहाँ पे लिखते हैं, देखिए एक, तो एक बराबर एक होता है, ठीक है। अब देखिए एक को हम यहाँ पे दो बराबर क्या हो जाएगा, एक एक प्लस एक, ठीक है, एक बराबर एक, पहले एक था तो एक, देखिए एक एक के बराबर ही है, एक एक के बाद दो होता है तो हम लिखें एक दो यानी बारह हो गया, तो बारह क्या होता है, ग्यारह प्लस एक बारह होता है। अब देखिए इसको हम तेर एक दो तीन लिखेंगे तो कितना हो जाएगा, एक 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 प्लस एक एक प्लस एक, यानी एक सौ तेईस बराबर क्या होगा, एक सौ ग्यारह प्लस ग्यारह प्लस एक। तो देखिए ग्यारह एक बारह, बारह और एक सौ ग्यारह, तो ग्यारह दस इक्कीस दो तेईस, यानी एक सौ तेईस आ जाएगा। तो देखिए प्रतिरूप बनते जा रहा है, यहाँ पे लिखेंगे एक दो तीन चार, तो यहाँ पे हो जाएगा एक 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 प्लस एक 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 प्लस एक एक प्लस एक। तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार यानी एक हज़ार दो सौ चौंतीस को हम लिख सकते हैं एक हज़ार एक सौ ग्यारह प्लस एक सौ ग्यारह प्लस ग्यारह प्लस एक। यहाँ पे देखिए यहाँ भी प्रतिरूप बन रहा है, चार एक है, फिर तीन, फिर दो, फिर एक। देखिए चार अंक तक गया तो चार एक आया, फिर तीन, फिर दो, फिर एक। यहाँ पे दो था तो दो अंक फिर एक अंक, ठीक है। उसका तीन था तो तीन दो फिर एक, एक एक आ रहा है। अब देखिए इसको हम लिख सकते हैं एक दो तीन, अगर पाँच तक जाएगा तो एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार, एक दो तीन प्लस दो फिर एक। तो देखिए एक एक बढ़ते जा रहा है। यहाँ पे पाँच था तो पाँच एक आया, यानी ग्यारह हज़ार एक सौ ग्यारह प्लस एक हज़ार एक सौ ग्यारह प्लस एक, एक सौ ग्यारह प्लस ग्यारह प्लस एक, ठीक है। और देखिए बढ़ाएंगे तो बढ़ते जाएगा, यानी एक और, एक और बढ़ा देते हैं, तीन चार पाँच छः, तो छः एक अब आएगा यहाँ पे, एक दो तीन चार पाँच छः, फिर पाँच, एक दो तीन चार पाँच, फिर चार, एक दो तीन चार, फिर तीन, फिर दो और फिर एक। तो देखिए यहाँ पे छः है, यानी छः अंक है तो छः बार जोड़ना पड़ा, वो भी पहले छः से, फिर छः एक था, फिर पाँच, फिर चार, फिर तीन, फिर दो, फिर एक, इस तरह से।
तो प्रतिरूप देखिए किस तरह से बन रहा है। बारह था तो ग्यारह प्लस एक, एक सौ तेईस, तो एक सौ ग्यारह प्लस ग्यारह प्लस एक, एक हज़ार दो सौ चौंतीस, यानी जितना ही अंक इधर बढ़ रहा है उतना ही बार इसको जोड़ना पड़ रहा है। जैसे यहाँ पे दो अंक है तो दो बार जोड़ना पड़ा, तीन अंक है तो तीन बार, ठीक है, एक एक बढ़ते गया है। तो इस तरह हम लिख देंगे। यहाँ पे पूछ रहा है कि प्रतिरूप किस तरह कार्य करता है, यानी प्रतिरूप इस तरह का कार्य कर रहा है, तो इसीलिए इसको हम लिख देंगे।